किसानों की आय दोगुनी करने के लिए मोदी सरकार ने निकाली नई तरकीब। मालामाल होंगे देश के किसान। कोऑपरेटिव से जुड़े 13 करोड़ किसानों को मिलेगा लाभ। मोदी सरकार ने किसानों की आय दोगुनी करने की दिशा में एक बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले से कोऑपरेटिव से जुड़े करीब 13 करोड़ किसान परिवार लाभान्वित होंगे। मोदी सरकार कोऑपरेटिव सोसाइटीज के किसान के बने प्रोडक्ट को बड़ा प्लेटफॉर्म देने की तैयारी कर रही है। अभी तक बड़े किसान के प्रोडक्ट अलग अलग तरह से एक्सपोर्ट होते रहे हैं, पर छोटे किसान को इसमें दिक्कत आती थी। सरकार इस समस्या का हल निकालने के लिए कोऑपरेटिव एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल बनाने जा रही है। ये council national cooperative development council की अगुवाई में काम करेगी। इस काउंसिल के तहत कृषि से जुड़े dairy product, processed food, dietary supplement, fishery product, handloom product, handicraft product किसानों से सीधा खरीदा जाएगा और फिर इसे सरकार निर्यात करेगी। किसानों को फसल खरीद का पैसा सीधा किसानों को दिया जाएगा। बिचौलिए की भूमिका पर पूर्णतः विराम लग जाएगा। इस समय कृषि से संबंधित उत्पाद का एक्सपोर्ट 30 अरब डॉलर है, जिसे सरकार बढ़ाकर 60 अरब डॉलर करने जा रही है। कोऑपरेटिव से जुड़े किसानों को विदेश में बाजार मिलने से किसानों के उत्पाद समय पर बिकेंगे और उनकी आमदनी बढ़ेगी। सरकार इस सिलसिले में 11 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक दिल्ली के प्रगति मैदान में कोऑपरेटिव किसानों के प्रोडक्ट का इंटरनेशनल मेला भी लगाने जा रही है। देश में कोऑपरेटिव प्रोडक्ट का ये पहला इंटरनेशनल मेला होगा।